अमृतपाल की पत्नी किरणदीप कौर के खिलाफ देश भर में अभी कोई भी एफआईआर दर्ज नहीं है। उसके खिलाफ जांच एजेंसियों को पुख्ता सबूत भी नहीं मिले हैं। हालांकि अमृतपाल की पत्नी को उसी कानूनी प्रक्रिया के तहत रोका गया है, जिसके तहत फरार आरोपियों के परिवार और उसके जानने वालों से पूछताछ की जाती है।
वारिस पंजाब दे चीफ अमृतपाल सिंह की पत्नी किरणदीप को अमृतसर एयरपोर्ट पर रोक लिया गया, लेकिन अमृतपाल सिंह की ओर से कोई जानकारी नहीं मिली। किरणदीप अमृतसर एयरपोर्ट से लंदन जा रही थी। घंटों की पूछताछ के बाद किरणदीप को रिहा कर दिया गया, लेकिन उन्हें भारत नहीं छोड़ने का आदेश दिया गया है। किरणदीप ने इमिग्रेशन अधिकारियों को बताया था कि वह अपने माता-पिता से मिलने यूके जा रहा है, लेकिन सरकार को शक था कि अमृतपाल सिंह नेपाल के रास्ते यूके पहुंचा है। पुलिस को डर था कि किरणदीप के उसके पास जाने के बाद दोनों वहीं जाकर सेटल हो जाएंगे। सवाल यह है कि किरणदीप को कब तक रोका जा सकता है। किरणदीप एनआरआई हैं। उस पर ब्रिटेन में खब्बर खालसा से संबंध रखने और उससे धन प्राप्त करने का आरोप है, लेकिन भारत में उसके खिलाफ कोई मामला दर्ज नहीं किया गया है। उसका पति खालिस्तानी समर्थक अमृतपाल सिंह 18 मार्च से फरार है। उसके खिलाफ एनएसए उसके खिलाफ एनएसए के तहत मामला दर्ज किया गया है। Bureau report.
BJP के लिंगायत नेताओं ने बुधवार शाम कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री येदियुरप्पा के आवास पर एक बैठक की। इस बैठक में कांग्रेस का मुकाबला करने को सुझाव दिए गए। कांग्रेस के आरोपों के बीच बीजेपी चलाएगी लिंगायत मुख्यमंत्री कैंपेन। क्या है इसके मायने, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
बीजेपी के लिंगायत नेताओं ने कर्नाटक के पूर्व मुख्यमंत्री येदियुरप्पा के आवास पर एक बैठक की। इस बैठक में कांग्रेस का मुकाबला करने को सुझाव दिए गए। बीजेपी के लिंगायत नेताओं ने सत्तारूढ़ पार्टी को लिंगायत विरोधी करार देने के कांग्रेस के दावे का जवाब देने के लिए चुनावी राज्य कर्नाटक में लिंगायत मुख्यमंत्री अभियान शुरू करने की वकालत की है। राजनीतिक रूप से प्रभावशाली लिंगायत समुदाय राज्य की आबादी का लगभग 17% है। इस समुदाय के ज्यादातर लोग राज्य के उत्तरी हिस्सों में हैं। बीजेपी इन्हें अपने मजबूत समर्थक वर्ग के तौर पर देखती है। इस बैठक में कांग्रेस का मुकाबला करने के लिए एक सुझाव दिया गया कि पार्टी को लिंगायत समुदाय के नेता को अगले मुख्यमंत्री के रूप में पेश करना चाहिए और मजबूती से यह अभियान चलाना चाहिए। ऐसे में उसके सत्ता में आने की स्थिति में अगला मुख्यमंत्री लिंगायत समुदाय का ही होगा। इस बात की मुख्यमंत्री बसवराज बोम्मई ने पत्रकारों के सवाल का जवाब देते हुए पुष्टि की है। उनके मुताबिक बैठक में कुछ मुद्दों पर कांग्रेस की फैलाई जा रही भ्रामक सूचनाओं का दृढ़ता से मुकाबला करने का निर्णय लिया गया। Bureau report जी।
कर्नाटक में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले सियासी माहौल गरमाया हुआ है। राजनीतिक पार्टियों के नेताओं का दूसरे दलों में आना जाना लगा हुआ है। त्रिकोणीय मुकाबले के बीच सभी पार्टियां कर्नाटक की सत्ता में काबिज होने के लिए जी तोड़ मेहनत कर रही है। यह माहौल के बीच कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस के अध्यक्ष डीके शिवकुमार ने बड़ा दावा किया। क्या है यह दावा, किसमें कितना है दम, देखते हैं अंदर की बात में।
कर्नाटक में आगामी विधानसभा चुनाव से पहले सियासी माहौल गरमाया हुआ है। कर्नाटक प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डीके शिवकुमार ने दावा किया है कि बीजेपी के बोम्मई सरकार के पाँच छह और मंत्री कांग्रेस में शामिल होना चाहते हैं, लेकिन हमारे पास और लोगों के लिए जगह नहीं है। इसके अलावा बीजेपी के 12 विधायक कांग्रेस में शामिल होना चाहते हैं, लेकिन हमने पहले ही उनके निर्वाचन क्षेत्रों में अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है, इसलिए हमने उन्हें स्पष्ट रूप से मना कर दिया है। ज्यादातर मामलों में सर्वे कहता है हमारे उम्मीदवार उन्हें हराएंगे, इसलिए हमने उन्हें अपनी पार्टी में नहीं लिया है। डीके शिवकुमार ने दावा किया है कि ज्यादातर भाजपा नेता स्वीकार करते हैं कि भाजपा कर्नाटक में सत्ता में वापस नहीं आएगी। अधिकांश भाजपा नेता शिवकुमार की बातों का समर्थन करते हैं। उनका कहना है कि बीजेपी उम्मीदवार की सूची के चयन में देरी से पता चलता है कि बीजेपी में सब कुछ ठीक नहीं है। कांग्रेस के पक्ष में स्थिति को देखते हुए बीजेपी के लिए जीतना मुश्किल है। Bureau report.
NCP supremo Sharad Pawar से चर्चित उद्योगपति गौतम अडानी की मुलाकात हुई है। दोनों के बीच दो घंटे तक चली मीटिंग की कोई जानकारी तो नहीं मिली, लेकिन इस मुलाकात के बाद कयासों का दौर शुरू हो गया है, जिससे विपक्षी एकता के साथ कई सवाल उठ रहे हैं। क्या एनसीपी और बीजेपी का होगा गठबंधन? देखते हैं रिपोर्ट अंदर की बात में।
महाराष्ट्र में एनसीपी और बीजेपी के हाथ मिलाने की अटकलों के बीच गौतम अडानी की शरद पवार से मुलाकात के बाद बीजेपी एनसीपी गठबंधन की संभावना पर चर्चा की जा रही है। अडानी मुंबई में पवार के आवास पर पहुंचे और दोनों के बीच करीब दो घंटे तक बंद कमरे में बातचीत हुई। सुबह शुरू हुई बैठक दोपहर 12 बजे तक चली। बैठक के बाद अडानी या पवार की ओर से कोई बयान नहीं आने से अटकलें तेज है। हाल ही में शरद पवार ने कहा था कि राजनीतिक लाभों के लिए मुकेश अंबानी और गौतम अडानी जैसे उद्योगपतियों पर हमला करना सही नहीं है। जहां विपक्षी अडानी हिंडनबर्ग मामले की जांच के लिए संयुक्त संसदीय समिति से जांच की मांग कर रहा है, वहीं शरद पवार ने जेसीपी मांग को झूठा करार दिया। विश्लेषकों का मानना है कि शरद पवार ने अडानी पक्ष को लेकर बीजेपी से गठबंधन किया है। दोनों के बीच लोकसभा चुनाव से पहले गठबंधन हो सकता है। ब्यूरो।
में उठा राजनीतिक तूफान अभी शांत नहीं हुआ है। एनसीपी नेता शरद पवार ने अब भतीजे अजीत पवार के ऊपर दाव चलते हुए अपनी ताकत दिखाई है। क्या है मामला, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी में सब ठीक नहीं चल रहा है। पार्टी नेता शरद पवार और भतीजे अजित पवार के बीच तनाव की खबरें सुर्खियों में हैं। पिछले दिनों दोनों पक्षों ने विवाद की सुर्खियों को शांत करने की कोशिश की थी, लेकिन ऐसा लगता है कि यह कामयाब नहीं हुई है। पुणे में होने वाली संभागीय बैठक से अजित पवार का नाम काट दिया गया है। इसे शरद पवार के अपनी ताकत दिखाने के रूप में देखा जा रहा है। पुणे में होने वाली इस बैठक में कार्यकर्ताओं को बीजेपी शिवसेना वाली सरकार की नीतियों के विरोध में घुट्टी पिलाई जानी है। इस बैठक में एनसीपी के मुखिया शरद पवार भी होंगे, अनिल देशमुख और छगन भुजबल भी होंगे, लेकिन अजित पवार नहीं होंगे। मुंबई की एक पार्टी में शरद पवार और छोटे पवार एक इफ्तार पार्टी में मिले तो लगा कि सब शांत हो गया, लेकिन तब तक उद्धव ठाकरे गुट की शिवसेना की एंट्री भी इसमें हो गई थी। इससे एक बात तो साफ है कि महाराष्ट्र में उठा राजनीतिक तूफान अभी शांत नहीं हुआ है। अब अजित पवार के अगले कदम का इंतजार करना होगा। Bureau report, GSTV.
Delhi के विज्ञान भवन में प्रधानमंत्री मोदी ने सिविल सर्विस डे पर देश के सिविल सेवकों को संबोधित किया। क्या संदेश दिया प्रधानमंत्री मोदी ने सिविल डे पर, देखते हैं अंदर की बात में।
देश में आज सिविल सर्विस डे मनाया जा रहा है। इस मौके पर एक आयोजित कार्यक्रम में दिल्ली के विज्ञान भवन में पीएम मोदी ने सिविल सेवकों को संबोधित किया।
आजादी की शताब्दी, देश की स्वर्ण शताब्दी तब होगी जब हम कर्तव्यों को पहली प्राथमिकता देंगे। कर्तव्य हमारे लिए विकल्प नहीं, संकल्प है।
सिविल सेवकों को संबोधित करते हुए पीएम मोदी ने कहा, देश में आजादी का अमृतकाल का दिन चल रहा है। मैं ही नहीं पूरी दुनिया कह रही है, भारत का वक्त आया है। हम ऐसे वक्त में ब्यूरोक्रेसी को मजबूत करना चाहते हैं। पिछले नौ वर्षों में अगर देश के गरीब से गरीब को भी सुशासन का विश्वास मिला है तो इसमें आपकी मेहनत भी रही है। कोरोना संकट के बावजूद आज भारत दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था है। विकसित भारत के निर्माण का विराट लक्ष्य हो, गुलामी की हर सोच से मुक्ति हो, भारत की विरासत पर गर्व की भावना हो, देश की एकता और एकजुटता को निरंतर सशक्त करना हो और अपने कर्तव्यों को सर्वोपरि रखना हो। पीएम मोदी ने कहा, इस साल का सिविल सर्विस डे बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण है। यह ऐसा समय है जब देश ने अपनी आजादी के पचहत्तर वर्ष पूर्ण किए हैं। Bureau report, GSTV.
Assam और अरुणाचल प्रदेश के बीच लंबे समय से चल रहे अंतर्राज्य सीमा विवाद को सुलझा लिया है। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा और अरुणाचल के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने दिल्ली में गृहमंत्री अमित शाह की उपस्थिति में एक समझौते मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पर साइन किए। क्या सरहद पर फिर से शांति स्थापित होगी, देखते इस रिपोर्ट में।
असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच लंबे समय से चले आ रहे सीमा विवाद को खत्म करने के लिए समझौता हो गया है। असम के मुख्यमंत्री हिमंत बिस्वा शर्मा और अरुणाचल प्रदेश के मुख्यमंत्री पेमा खांडू ने नई दिल्ली में अमित शाह की उपस्थिति में समझौता ज्ञापन पर हस्ताक्षर किया। उसके बाद शाह ने सीमा समझौते को ऐतिहासिक बताया और ऐलान किया कि इस समझौते से दशकों पुराना विवाद खत्म हो गया है। हालांकि राजनीतिक विश्लेषकों का मानना है कि यह कहना जल्दबाजी होगी कि विवाद खत्म हो गया है, क्योंकि यह सरकार नहीं है जो हस्ताक्षर करती है, बल्कि स्थानिक स्तर पर लोगों की प्रतिक्रिया मायने रखती है। असम और अरुणाचल प्रदेश के बीच तेरह गांवों को लेकर विवाद है। यहां देखा जाना बाकी है कि इस समझौते का क्या होता है, क्योंकि जिन गांवों में विवाद के समाधान का दावा किया जाता है वहां भी स्थिति तनावपूर्ण है।
Bureau report, GSTV.
Kailash Vijayvargiya को सुप्रीम कोर्ट ने राहत दी है। विजयवर्गीय के एक बयान को लेकर उस पर एफआईआर दर्ज करने की मांग पर एससी ने याचिकाकर्ता की मांग को ठुकरा दिया है।
महिलाओं के बारे में विवादित बयान के लिए बीजेपी नेता कैलाश विजयवर्गीय पर एफआईआर की मांग को सुप्रीम कोर्ट ने खारिज कर दिया है। इस मामले में कोर्ट ने याचिकाकर्ता से कहा कि आपको शिकायत थी तो पुलिस के पास या निचली अदालत में जाते, सुप्रीम कोर्ट कैसे सुनवाई कर सकता है। विजयवर्गीय ने कहा था कि अजीब कपड़ों में चलते कई लड़कियां उन्हें सुरपंखना लगती है। बीजेपी नेता कैलाश विजयवर्गीय ने हनुमान जयंती के मौके पर कहा था, मैं आज भी जब निकलता हूं तो पढ़े लिखे नौजवानों और बच्चे को झूमते हुए देखता हूं। ऐसे में सच में ऐसी इच्छा होती है कि पांच सात ऐसी दू कि इनका नशा उतर जाए। हनुमान जयंती पर मैं झूठ नहीं बोल रहा, लड़कियां भी इतने गंदे कपड़े पहनकर निकलती है कि इनमें देवी का स्वरूप नहीं दिखता, बल्कि ये लोग शूर्पणखा लगती है। बीजेपी के राष्ट्रीय महासचिव कैलाश विजयवर्गीय के इस बयान पर बवाल शुरू हो गया था। उनकी कांग्रेस सहित कई पार्टियों ने आलोचना की थी। याचिकाकर्ता विजयवर्गीय के खिलाफ एफआईआर दर्ज कराने की मांग को लेकर सुप्रीम कोर्ट पहुंचे थे। कांग्रेस ने तो इसे बीजेपी की संस्कृति बता दिया था। वहीं कर्नाटक कांग्रेस अध्यक्ष डीके शिवकुमार ने विजयवर्गीय के बयान पर कहा था कि ये बयान बीजेपी की संस्कृति को दिखाता है, बीजेपी का यही रुख है। मैं चाहता हूं कि जनता इस पर बहस करे। उन्होंने दावा किया था कि बीजेपी इस पर कुछ नहीं करेगी। Bureau report, GSTV.
Twitter ने लीगेसी वेरीफाइड अकाउंट से ब्लू टिक हटा दिए हैं। ट्विटर के इस एक्शन के बाद क्रिकेटर से लेकर बड़े बॉलीवुड स्टार और राजनेताओं के अकाउंट का ब्लू टिक भी हट गया है। क्या है वजह, किसको होगा फायदा, किसको होगा नुकसान, देखते हैं इस रिपोर्ट में।
माइक्रो ब्लॉगिंग साइट Twitter ने लेगेसी वेरीफाइड अकाउंट से ब्लू टिक हटा दिया है, यानी ऐसे अकाउंट जिन्हें ट्विटर की पेड सर्विस लिए बिना ही ब्लू अकाउंट मिला हुआ था, उन अकाउंट से अब ब्लू टिक हटाया जा चुका है। इस क्रम में बॉलीवुड स्टार अमिताभ बच्चन, शाहरुख खान, सलमान खान, अक्षय कुमार से लेकर क्रिकेट जगत के दिग्गज विराट कोहली, महेंद्र सिंह धोनी और भारतीय सियासत के बड़े नाम कांग्रेस नेता राहुल गांधी, यूपी सीएम योगी आदित्यनाथ और यूपी की पूर्व सीएम मायावती के ट्विटर अकाउंट से भी ब्लू टिक हट गया है। अगर कोई यूजर ब्लू टिक चाहता है या पहले से मिले ब्लू टिक को बरकरार रखना चाहता है तो उसे ट्विटर ब्लू टिक का सब्सक्रिप्शन लेना होगा। भारत में ट्विटर ब्लू का सब्सक्रिप्शन छह सौ पचास रुपए से शुरू होता है। मोबाइल यूजर के लिए यह नौ सौ रुपए प्रति महीना है। ट्विटर ब्लू सब्सक्रिप्शन के बाद भी मस्क रुकेंगे नहीं, क्योंकि उन्होंने ट्विटर खरीदने में काफी पैसा लगाया है। ऐसे में वो चाहेंगे कि ट्विटर से वो पैसे कमाएं, क्योंकि काफी समय से ट्विटर ज्यादा फायदे में नहीं था, इसलिए अब वो नए-नए फैसले लेकर पैसे कमाने की कोशिश करेंगे। Bureau report, GSTV.
की फिल्म किसी का भाई किसी की जान आज सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। फिल्म को लेकर ऑडियंस में जबरदस्त क्रेज है। ऐसे में फिल्म की बम्पर ओपनिंग की उम्मीद की जा रही है। देखते हैं बॉलीवुड रिपोर्ट अंदर की बात में।
किसी का भाई किसी की जान को ऑडियंस का शानदार रिस्पांस मिल रहा है। वहीं फिल्म का फर्स्ट डे फर्स्ट शो देखते ही सलमान खान के फैंस थिएटर्स में डांस करने लगे। इसका वीडियो सोशल मीडिया पर अब वायरल हो रहे हैं। फरहाद सामजी द्वारा डायरेक्ट की गई इस फिल्म में वेंकटेश, भूमिका चावला, जगदीप बाबू, विजेंदर सिंह, शहनाज गिल, राघव जुयाल, पलक तिवारी, जस्सी गिल, सिद्धार्थ निगम और अन्य कलाकार भी हैं। किसी का भाई किसी की जान दो वजहों से खास है। पहला यह है कि सलमान की साढ़े तीन साल बाद बड़े पर्दे पर वापसी कर रहे हैं और दूसरा ये कि चार साल बाद ईद के मौके पर सलमान की फिल्म रिलीज हो रही है। सलमान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान को Twitter पर फैंस का शानदार रिस्पॉन्स मिल रहा है। सलमान खान की फिल्म किसी का भाई किसी की जान सिनेमाघरों में रिलीज हो गई है। इसी के साथ सलमान के फैंस Twitter पर ईद विथ भाईजान ट्रेंड कर रहे हैं। Bureau report, GSTV.
त्योहारों पर मेकर्स फिल्में रिलीज करना पसंद करते हैं ताकि छुट्टियों में अच्छी कमाई हो सके। हालांकि ईद के मौके पर रिलीज हुई कई फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही है। देखते इस रिपोर्ट में।
त्योहारों पर मेकर्स फिल्में रिलीज करना पसंद करते हैं ताकि छुट्टियों में अच्छी कमाई हो सके। हालांकि ईद के मौके पर रिलीज हुई कई फिल्में बॉक्स ऑफिस पर फ्लॉप रही हैं। ईद के मौके पर रिलीज फिल्म की बात की जाए तो फ्लॉप फिल्म रही उसमें से हीरोपंती 2 साल 2022, राधे साल 2021, रेस 3 2018, ट्यूबलाइट 2017, नाच 2004 में रिलीज होने के बाद फ्लॉप साबित हुई। टाइगर श्रॉफ, तारा सुतारिया और नवाजुद्दीन सिद्दीकी की हीरोपंती 2 साल 2022 की मोस्ट अवेटेड फिल्मों में से एक थी। ये फिल्म ईद के मौके पर रिलीज हुई थी। फिल्म सुपर फ्लॉप रही थी। सलमान खान और दिशा पटनी स्टारर राधे को आखिरकार 2021 में एक मल्टी फॉर्मेट में रिलीज किया गया था। ईद पर रिलीज हुई ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कोई कमाल नहीं कर पाई थी। रेस 3 के लिए सलमान खान के साथ टीम अप किया गया था। सलमान खान स्टारर रेस 3 ने 15 जून 2018 को ईद के मौके पर सिनेमाघरों में दस्तक दी थी। फिल्म भी कोई खास कमाल नहीं कर पाई थी। 2017 की ईद पर कबीर खान द्वारा लिखित और निर्देशित ट्यूबलाइट रिलीज हुई थी। ईद पर रिलीज हुई सलमान की ये फिल्म भी उम्मीद के मुताबिक कलेक्शन नहीं कर पाई थी। साल 2004 में ईद के मौके पर रिलीज हुई अभिषेक बच्चन स्टारर फिल्म नाच भी सुपर फ्लॉप रही थी। Bureau report, GSTV.
Odisha में एक बुजुर्ग महिला को पेंशन लेने के लिए कड़ी धूप में पैदल बैंक तक जाना पड़ा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने गुरुवार को महिला का वीडियो शेयर कर बैंक से कहा कि आपको इंसानियत दिखानी चाहिए। उड़ीसा के नवरंगपुर में यह घटना 17 अप्रैल को हुई। क्यों आखिर वित्त मंत्री को ट्वीट कर कहना पड़ा अब आपको इंसानियत दिखानी चाहिए? क्या था मामला, आइए देखते हैं।
ओडिशा में एक बुजुर्ग महिला को पेंशन लेने के लिए कड़ी धूप में पैदल बैंक तक जाना पड़ा। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने गुरुवार को महिला का वीडियो शेयर कर बैंक से कहा कि आपको इंसानियत दिखानी चाहिए। ओडिशा के नवरंगपुर में यह घटना 17 अप्रैल को हुई। वीडियो ओडिशा की 70 साल की सूर्या हरिजन का है, जो टूटी कुर्सी के सहारे कड़ी धूप में पैदल चल रही है। उनका बेटा दूसरे राज्य में मजदूरी करता है, वह अपने छोटे बेटे के साथ रहती है, जो दूसरे के मवेशियों की देखभाल करता है। वो झोपड़ी में रहती है और उनके पास जमीन नहीं है। महिला का वीडियो सीतारमण ने Twitter पर शेयर किया। उन्होंने कहा कि हम ये देख रहे हैं कि बैंक मैनेजर इस पर जवाब दे रहे हैं, लेकिन फाइनेंस डिपार्टमेंट और एसबीआई इस मामले पर इंसानियत दिखाते हुए कदम उठाए। बैंक का जवाब सामने आया, पहले पेंशन नकद दी जाती थी, लेकिन अब खातों में पैसा ऑनलाइन ट्रांसफर किया जा रहा है। बैंक ने बताया कि कभी-कभी ऐसी स्थिति आ जाती है कि फिंगरप्रिंट मेल नहीं खाते, जिसके चलते पेंशन राशि देने में समस्या आती है। Bureau report, GS.